राधे राधे, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Creative Study Hk पर। सो यूजीसी ने गाइडलाइन जारी कर दी है कि जो कॉलेजेस हैं वो 16 नवंबर से स्टार्ट होंगे, पर अब ये भी बात सामने आ रही है कि सारे स्टूडेंट्स कॉलेज नहीं जा सकते क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पाएगा, इसीलिए 50 परसेंट ही स्टूडेंट्स कॉलेज जाएँगे। और जो हॉस्टल की सुविधा है वो जी अगर जिसको कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव निकलता है उसको प्रोवाइड नहीं होगा और एक रूम में एक ही स्टूडेंट्स रह सकता है। ये यूजीसी की गाइडलाइन के अंडर है। जो पचास फ़ीसदी या तो ये हो सकता है कॉलेजेस अगर मान लो एक क्लास में थर्टी स्टूडेंट्स है तो रोटेशन बना दी जाएगी, एक दिन फिफ्टीन या फर्स्ट थ्री डेज़ आ सकते हैं फिफ्टीन स्टूडेंट्स, या जो नेक्स्ट थ्री डेज़ आएँगे नेक्स्ट रोल नंबर फिफ्टीन आएँगे। तो जानते हैं पूरी खबर क्या है। अनुदान आयोग यूजीसी ने विश्वविद्यालय और कॉलेजों को खोलने के लिए एसओपी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, हालाँकि इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि विश्वविद्यालय को यह सुनिश्चित करना होगा कि कुल छात्रों की 50 प्रतिशत से अधिक की उपस्थिति किसी भी समय नहीं होनी चाहिए। यूजीसी के दिशा निर्देशों के अनुसार सुरक्षा और स्वास्थ्य नियमों का सख्ती से पालन करते हुए केवल सीमित संख्या में हॉस्टल खोले जा सकते हैं। यही नहीं, हॉस्टल के कमरों में एक से ज़्यादा छात्र रहने की अनुमति नहीं दी जाएगी। कोविड नाइन्टीन के चलते हुए लक्षणों के छात्रों को उपस्थिति में छात्रावास नहीं, जी अगर कोई कोरोना पॉजिटिव लक्षण पाया जाता है या उसको कुछ सिम्टम्स है तो उसको हॉस्टल में या कॉलेजेस में एंट्री नहीं दी जाएगी। शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने जानकारी देते हुए कहा कि अगर छात्र चाहे तो कक्षाओं में भाग लेकर घर पे भाग घर पे रहकर ऑनलाइन कक्षा ले सकता है। सो आपको ये सब पता लग गया होगा, पचास परसेंट स्टूडेंट्स ही सिर्फ कॉलेज आ सकते हैं और अगर किसी को कोई सिम्टम्स पाया जाता है तो वो कॉलेज नहीं जाएगा, अपने घर पे बैठ के आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो। कॉलेजों में दाखिले के लिए तेरह तक फिर डी एच ई का पोर्टल है जो एक बार ओपन रहेगा और आप लास्ट के डेज़ हो जाते हैं, जैसे आप तेरह को और बारह को अप्लाई मत कीजिए क्योंकि उस टाइम जो साइट है वो वर्क नहीं करती है, तो इसलिए आप आज आज नौ तारीख है, आप आज और कल या ग्यारह ग्यारह तारीख तक आप आवेदन कर सकते हैं। नौ नवंबर को होंगे रिक्त सीटों पर दाखिले, विद्यार्थी अपने कोर्स व विषयों को कर सकते हैं अपडेट, आप अपडेट कर सकते हो। सो बात की जाए कॉलेजों में पढ़ते हुए इच्छुक दाखिले में वंचित विद्यार्थियों के लिए राहत भरी खबर है, वह दाखिले के लिए आवेदन कर सकते हैं। यही नहीं, विद्यार्थियों के कोर्स व विषयों पे अपडेट भी किए जा सकते हैं। अगर आपको कोई कोर्स चेंज करना है, यह कार्रवाई शिक्षक करेंगे। इसके लिए उच्चतर शिक्षा महानिदेशक ने भी फिर से पोर्टल ओपन कर दिया है।
पोर्टल तेरह नवंबर तक ओपन रहेगा। कॉलेज के दाखिले प्रक्रिया की डीएचई ने आगे बढ़ा दी है। विद्यार्थी रिक्त सीटों पर 9 से 16 नवंबर तक प्रवेश प्राप्त कर सकते हैं। इसके विद्यार्थी संबंधित कॉलेजों में आवेदन कर सकते हैं। यदि दाखिले के बाद अनेक विद्यार्थी अपनी पसंद के कोर्स में दूसरी जगह प्रवेश मिलने पर सीट छोड़ गए हैं तो इन प्रवेश मिला सकते हैं। तो इन पर प्रवेश मिला सकते हैं। इसके अलावा ग्रामीण कॉलेजों में भी सीटें खाली अभी बची हुई है। यहाँ भी विद्यार्थी को प्रवेश मिल सकता है। दूसरे और तीसरे वर्ष के विद्यार्थी दस और जो फीस की बात की जाए, जो दूसरे और तीसरे ईयर में है, वो अभी फ़ीस उसे जमा, उन्हें जमा करानी है तो दस नवंबर का टाइम दिया गया है, बढ़ा दिया गया है तो दस नवंबर तक आप फ़ीस जमा करा सकते हो। महिला कॉलेज में दस्तावेजों की जांच नौ से ग्यारह तक होगी। राजकीय महिला विश्वविद्यालय में पहली बार दूसरी मेरिट लिस्ट नाम आने पर प्रवेश प्राप्त करने वाली प्रथम वर्ष की छात्राओं के दस्तावेज़ जाँच किए जाएँगे। इसके साथ ही छात्र अपने मूल दस्तावेज़ लेकर कॉलेज पहुंचेंगे। आपके जो मेन मेन डॉक्यूमेंट्स है, वो वो रिक्वायर्ड है क्या क्या चाहिए। और सो, आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे उसके बाद आईटीआई में दाखिले के लिए आवेदन प्रक्रिया की तिथि भी बढ़ा दी गई है। तो आप देख सकते हो ये डेट 12 नवंबर तक ऑनलाइन 11 से 12 नवंबर तक ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम होगा। 11 से 14 नवंबर तक ऑनलाइन फ़ीस जमा होगी। 12 से 16 नवंबर तक कॉन्फ्रेशन और सीट अलॉटमेंट का काम होगा। पाँचवें राउंड में सतारह नवंबर की खाली सीटें प्रदर्शित की जाएगी। अठारह से उन्नीस तक फिर आवेदन पोर्टल पर विकल्प दे सकेंगे। 20 नवंबर को शाम चार बजे सीट अलॉटमेंट होगी। ये सारा शेड्यूल आप पढ़ सकते हो कि आपका शेड्यूल लिखा है और यहाँ पे एमडीयू में नौ तक मांगे प्रवेश विकल्प और कुछ सीटों की भी मांग की गई थी। कुछ गवर्नमेंट स्टूडेंट विरोध कर रहे हैं कि सीट्स है जो वो इंक्रीज़ की जाए गवर्नमेंट कॉलेज में। सो आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, जो डेट है वो अभी इंक्रीज़ कर कर दी गई है एडमिशन के लिए आईटीआई के लिए भी और पोर्टल भी ओपन कर दिया गया है, जो रह गया वो अप्लाई कर सकता है। धन्यवाद।